सुप्रभात। कल हमने राष्ट्र के स्वरूप पाठ के अंतर्गत भूमि के विषय में पढ़ा। आज हम राष्ट्र का स्वरूप निर्मित करने में जिस दूसरे अंग का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है, जन के विषय में अध्ययन करेंगे। मातृभूमि पर निवास करने वाले मनुष्य राष्ट्र का दूसरा अंग है और पहला अंग था भूमि। पृथ्वी और मनुष्य न हो तो राष्ट्र की कल्पना असंभव है। बच्चों, अब आप देख रहे हैं कि यहाँ से रेखांकित हैं पंक्तियाँ, आप लोग भी अपनी पुस्तक में रेखांकित कर लीजिए। पृथ्वी और जन दोनों के सम्मिलन से ही राष्ट्र का स्वरूप संपादित होता है। जन के कारण ही पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है। पृथ्वी माता है और जन सच्चे अर्थों में पृथ्वी का पुत्र है। तो राष्ट्र का स्वरूप संपादित करने के लिए, राष्ट्र के स्वरूप को निर्मित करने के लिए पृथ्वी और जन जब दोनों मिलते हैं तब एक राष्ट्र के स्वरूप का निर्माण होता है। और पृथ्वी पर निवास करने वाले जन पृथ्वी के पुत्र स्वरूप है, इसीलिए जन के कारण ही पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा पाती है। माता भूमि पुत्रो अहम पृथिव्या, अर्थात भूमि माता है और मैं उसका पुत्र हूँ। जन के हृदय में जब इस सूत्र का अनुभव होता है तो उसकी राष्ट्रीयता की भावना और अधिक बलवती होती है। और जितनी ही अधिक हमारे हृदय में यह भावना बलवती होगी कि हमारी भूमि हमारी माता है, उतना ही अधिक हमारे हृदय में राष्ट्र प्रेम के बीज अंकुरित होंगे। और जब हमारे हृदय में यह भाव अत्यधिक भर जाता है तो हम अपनी भूमि के साथ अपने सच्चे संबंध का अनुभव करते हैं। जब तक हमारे हृदय में यह भाव प्रस्फुटित और पल्लवित नहीं होता, तब तक हमारा हमारी भूमि के साथ जो संबंध है वह अचेतन और जड़ बना रहता है। और जब जन के हृदय में यह संबंध दृढ़ होता जाता है तो उसी तरह हमारे मन में हमारी मातृभूमि के प्रति श्रद्धा और प्रणाम भाव, प्रणाम भाव मतलब आदर और सम्मान का भाव प्रकट होना और भी अधिक हो जाता है। और नमो मातृ पृथिव्ये, नमो मातृ पृथिव्ये, अर्थात माता पृथ्वी को प्रणाम है, माता पृथ्वी को प्रणाम है। ये पंक्तियाँ भी रेखांकित हैं। इनकी व्याख्या मैं अभी आपको बताती हूँ। यह प्रणाम भाव ही भूमि और जन का दृढ़ बंधन है। इसी दृढ़ भित्ति पर राष्ट्र का भवन तैयार किया जाता है और इसी दृढ़ चट्टान पर राष्ट्र का चिर जीवन आश्रित होता है। इसी मर्यादा को मानकर राष्ट्र के प्रति मनुष्यों के कर्तव्यों और अधिकारों का उदय होता है। तो प्रणाम भाव क्या है? प्रणाम भाव मतलब सम्मान का भाव। जितना ही अधिक हमें अपनी भूमि के प्रति सम्मान का भाव रहेगा, उतना ही मनुष्य अपनी भूमि के साथ अपने बंधन को मजबूत बना पाएगा। और यह सम्मान का भाव एक ऐसी मजबूत दीवार है जिस पर किसी भी राष्ट्र का भवन तैयार होता है। राष्ट्र भी एक भवन की तरह है, जैसे एक मजबूत भवन बनाने के लिए उसकी नींव का दृढ़ होना जरूरी है, उसकी दीवारों का दृढ़ होना जरूरी है। उसी प्रकार राष्ट्र, एक सुदृढ़ राष्ट्र के निर्माण के लिए हमें अपने राष्ट्र के प्रति प्रणाम भाव या सम्मान भाव का दृढ़ होना आवश्यक है। और जितना ही चट्टान की भांति दृढ़ या हमारा सम्मान भाव या राष्ट्र के प्रति प्रेम का भाव, उसके प्रति आदर का भाव रहेगा, वह राष्ट्र का जीवन उतना ही लंबा चलेगा। इसी मर्यादा को मानकर राष्ट्र के प्रति मनुष्यों के कर्तव्य और अधिकारों का उदय होता है। जितना ही हम अपने राष्ट्र के प्रति सम्मानित भाव रखेंगे, उतना ही हम अधिकार पाने के भी भागी होंगे। और जब हमारा राष्ट्र के प्रति सम्मान का भाव, आदर का भाव रहेगा, तो हम अपने कर्तव्यों को और भी अच्छी प्रकार से कर पाएंगे। इसके आगे लेखक बताते हैं कि जिस प्रकार माता के प्रति पुत्र प्रेम का जो भाव रखता है, वह स्वार्थ के लिए हम अपनी माता से प्रेम नहीं करते। यह एक निष्कारण धर्म है, मतलब बिना कारण के पुत्र का यह धर्म है, जिसमें न स्वार्थ है, न लोभ है, न लालच है। जिस तरह हम अपनी माता को बिना किसी स्वार्थ, लोभ, मोह के प्रेम करते हैं, उसी प्रकार जब हम अपने राष्ट्र से भी प्रेम करने लगते हैं तो हम राष्ट्र की अवश्य ही उन्नति करते हैं। लेकिन यदि हम किसी लालच या लोभ के वश अपनी माता से प्रेम करते हैं तो वह पुत्र के अधःपतन मतलब नीचे की ओर गिरने, वह उसकी अवनति को सूचित करता है। उसी प्रकार यदि हम अपने देश से भी किसी लालच या लोभ के वशीभूत होकर प्रेम करते हैं तो वह भी हमारे नीचे गिरने को सूचित करता है। उसका परिणाम हमारी अवनति ही होता है।
माता जिस प्रकार अपने पुत्रों को समान भाव से देखती है, उसी प्रकार इस भूमि पर बसने वाले व्यक्तियों को भी मातृभूमि में समान भाव से देखा जाता है। न उसमें कोई ऊँचा है, न नीचा है। पृथ्वी पर निवास करने वाले जितने भी मनुष्य हैं, जैसे नगरों में निवास करते हैं, जनपदों में करते हैं, कस्बों में करते हैं, गाँवों में करते हैं, कुछ लोग जंगल और पर्वतों में रहते हैं। हमारी पृथ्वी इस प्रकार विविध प्रकार के व्यक्तियों से भरी पड़ी है, जो कि अनेक प्रकार की भाषाएँ बोलते हैं। धर्म भी अलग अलग है, लेकिन है तो सब इसी मातृभूमि के पुत्र ना। और जब इनका आपस में प्रेम नहीं रहेगा तो हम मिलकर राष्ट्र की उन्नति नहीं कर पाएँगे। सभ्यता में कुछ लोग आगे बढ़े हुए हैं, कुछ पीछे हैं, पर है तो उनका मातृभूमि से सबका बराबर का संबंध। इसलिए मातृभूमि किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव उत्पन्न नहीं करती तो हमें भी किसी ऊंच नीच, अमीर गरीब, विकसित अविकसित, धनी निर्धन, इन सब का भेदभाव छोड़कर केवल मातृभूमि के उत्थान का निष्काम भाव से प्रयत्न करना चाहिए। एक और ये पंक्तियाँ देखिए रेखांकित हैं कि पृथ्वी के विशाल प्रांगण में सब जातियों के लिए समान क्षेत्र है और समन्वय के मार्ग से भरपूर प्रगति और उन्नति करने का सबको एक जैसा अधिकार है। तो जैसा कि मैंने अभी बताया कि सबके लिए समान क्षेत्र है भाई, चाहे अमीर हो गरीब हो, कोई वन में रहता हो, चाहे गाँव में रहता हो, पर्वतों में रहता हो, लेकिन मातृभूमि की उन्नति में सब अपने अपने सामर्थ्य के हिसाब से उसको आगे बढ़ाने का कार्य करते हैं। तो इसलिए हमें समन्वय का भाव अपनाना चाहिए। समन्वय का मार्ग मतलब सबको एक साथ आगे बढ़ाने का प्रयत्न करना चाहिए। यदि हम किसी विशेष वर्ग, विशेष जाति या कुछ विशेष लोगों की ही उन्नति का प्रयास करेंगे तो राष्ट्र की संपूर्ण उन्नति नहीं हो सकती। तो इसलिए राष्ट्र की उन्नति हमें उदार भावना से सभी लोगों की उन्नति का मार्ग अपनाना चाहिए। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जिस प्रकार नदी की लहरें निरंतर आगे बढ़ती रहती है, उसी प्रकार जन का प्रवाह भी अनंत है। यानी कि इसमें सब प्रकार के लोगों का सम्मिलन होता रहता है। कुछ लोग इस धारा में बहते बहते उनकी जीवन लीला समाप्त हो जाती है, लेकिन फिर कुछ नए लोग जुड़ जाते हैं जो आज बचपन में हैं, वो कल युवा होकर राष्ट्र की समृद्धि में काम करते हैं। तो इसी तरह जन का प्रवाह भी अनंत है।
राष्ट्र को बढ़ाने में लोग भी निरंतर नदी के बहाव की तरह सभी जाति और धर्म के लोग आगे बढ़ते रहते हैं और इसमें कर्म और श्रम द्वारा उत्थान के अनेक घाटों का निर्माण करना होता है। तो राष्ट्र को हम परिश्रम के द्वारा, अपने कर्म के द्वारा निरंतर राष्ट्र को नवीन ऊंचाइयों पर हम ले जा सकते हैं। अब कुछ प्रश्नों का अभ्यास कर लिया जाए तो पाठ एवं लेखक का नाम बताइए। तो पिछली कक्षा में भी आप पढ़ चुके हैं कि पाठ का नाम है राष्ट्र का स्वरूप, जिसके अंतर्गत आज हमने जन पढ़ा और लेखक का नाम है वासुदेव शरण अग्रवाल। रेखांकित अंश की भी मैं आपको व्याख्या बता चुकी हूँ, उसी तरह आप अपनी उत्तर पुस्तिका पर लिखिएगा। समन्वय का मार्ग क्या है? तो सबको एक समान अवसर और अधिकार प्रदान करना ताकि राष्ट्र की समग्र उन्नति हो सके, समन्वय का मार्ग है। पृथ्वी कब मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है? तो जन की उपस्थिति के कारण ही यह पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है। पृथ्वी माता तभी कहलाएगी ना जब उसका कोई पुत्र होगा, तो जन के कारण ही पृथ्वी माता है। कौन सा भाव जन और भूमि का दृढ़ बंधन है? प्रणाम भाव या अपनी मातृभूमि के प्रति जो हमारा सम्मान भाव है, वही भूमि के साथ हमारे बंधन को दृढ़ करता है। पृथ्वी के वरदानों को पाने का अधिकार किसको है? तो जो धरती माता का सम्मान करते हैं, उसकी समृद्धि के लिए निरंतर प्रयत्नशील रहते हैं, उन्हीं को पृथ्वी के वरदानों का पाने का अधिकार है कि जो अपना कर्तव्य इस धरती माता के उत्थान के लिए, इस मातृभूमि के सतत विकास के लिए करते हैं। हमें राष्ट्र के प्रत्येक अंग की सुध क्यों लेनी चाहिए? क्यों? क्योंकि कुछ लोगों की उन्नति करने से राष्ट्र आगे नहीं बढ़ सकता। जब हम समस्त जनों को एक साथ आगे बढ़ाने का प्रयास करेंगे, समन्वय की भावना रखेंगे, किसी भी जन को नहीं छोड़ेंगे, तभी राष्ट्र आगे बढ़ सकता है। और अंतिम प्रश्न है कि समस्त देशवासियों को एक जैसी उदार भावना से क्यों संचालित होना चाहिए? इसलिए कि निजी स्वार्थ के वशीभूत होकर मनुष्य सच्ची उन्नति नहीं कर सकता, इसलिए हमें संकुचित दायरा छोड़कर एक व्यापक दृष्टिकोण अपनाना चाहिए ताकि राष्ट्र की पुष्कल उन्नति हो सके। पुष्कल मतलब समग्र, सर्वांगीण उन्नति हो सके। इसका आगे का अंश हम पढ़ेंगे अपनी अगली कक्षा में।